दोस्तों आज हम देख रहे हैं dependency injection. Dependency injection object oriented programming में आ, एक कंसेप्ट है dependency injection, जो कि आपके कोड लिखने के एक्सपीरियंस को बेटर करता है और आप आप जो कोड लिखते हो उसमें रीयूजेबिलिटी, मतलब रीयूजेबिलिटी का कंसेप्ट एप्लीकेबल हो जाता है। ठीक है, तो जब भी आप कोई मॉड्यूल बनाते हो या कोई सर्विस बनाते हो तो आपको क्या करना होता है कि आपने एक बार कोई मॉड्यूल बना दिया है ना, कोई सर्विस आपने बनाई है तो एक बार आपने उसका कोड लिख दिया, लेकिन वो सर्विस को आप कहीं पे यूज कर सकते हो। मतलब एक बार आपने सर्विस लिख दी, एक बार आपने क्लास बना के कोड लिख के कंप्लीट कर दिया, लेकिन उस सर्विस को आप किसी दूसरे मॉड्यूल में इंक्लूड करके और फिर उसका यूज कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे आता है कंसेप्ट dependency injection का। बेसिकली आपने जो क्लास बनाई है वो क्लास को इंजेक्ट करना होता है दूसरी क्लास में, है ना। तो अपन इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। तो मैंने यहाँ पे क्या किया है, मैंने यहाँ पे ये एक फाइल बना ली है, है ना। यहाँ पे मैंने एक फाइल बना ली है और पीएचपी का नॉर्मल कोड मैं यहाँ पे लिखूंगा एक फाइल बना के, और इसमें हम लोग कोडिंग करते हैं। ठीक है, तो मैंने क्या किया, यहाँ पे मैंने लगाया पीएचपी। तो मैं यहाँ पे बनाता हूँ एक क्लास। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे एक लिया कीवर्ड क्लास और मैंने यहाँ पे ये क्लास बनाई। ठीक है, इस क्लास के अंदर मैं एक फंक्शन बनाता हूँ, public function, public function message. ठीक है, पब्लिक फंक्शन मैसेज बनाया मैंने और इसके अंदर हम एक वेरिएबल लेते हैं जिसमें हम मैसेज की वैल्यू भेजेंगे। तो डॉलर एमएसजी मैंने एक वेरिएबल लिया जिसके अंदर मैंने मैसेज की वैल्यू भेजी। ठीक है, फिर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं आ, वो मैसेज प्रिंट करवाऊंगा जो कि मैसेज के थ्रू यहाँ पे दिखाई देगा। तो ये एक मैसेज क्लास बन गई। अब मेरे को जब भी मैसेज क्लास को यूज करना हुआ, मतलब मेरे को जब भी किसी भी काम को करने के बाद मैसेज प्रिंट करवाना हुआ, तो मैं इस क्लास का ऑब्जेक्ट बना के उसको कॉल कर लूंगा। ठीक है, अब मैंने एक क्लास बनाई पेज, एक क्लास बनाई मैंने पेज। ठीक है, अब इस क्लास के अंदर मैंने क्या किया कि फंक्शन बनाए। ठीक है, इस क्लास के अंदर मैंने तीन फंक्शन बनाए।
इसका क्या मतलब है यहाँ पे? ये मैंने क्रिएट पेज फंक्शन बनाया। अब मैं क्या चाह रहा हूँ कि जैसे ही कोई पेज बनाएगा, यहाँ पे पेज बनेगा तो पेज क्रिएटेड मैसेज प्रिंट हो जाए, तो मैंने यहाँ पे मैसेज क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया, ठीक है, और यहाँ पे इस मैसेज को पास कर दिया तो मैसेज प्रिंट हो गया, ठीक है। उसी तरीके से मैंने यहाँ पे दूसरा जो मैसेज अपडेट एडिट पेज के लिए बनाया और तीसरा डिलीट के लिए बनाया और तीनों पे मैं मैसेज प्रिंट करवा रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया पेज अपडेटेड और यहाँ पे मैंने लिख दिया पेज डिलीटेड, ठीक है। अब ये हो जाने के बाद मुझे क्या करना पड़ेगा कि पेज क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा। तो मैंने dollar page is equal to new page, ये मैंने एक पेज क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया। अब यहाँ पर डॉलर पेज एरो, यहाँ पर मैंने कॉल किया क्रिएट पेज फंक्शन और क्रिएट पेज फंक्शन में मैंने क्रिएट पेज फंक्शन को कॉल कर लिया, ठीक है। फिर मैंने इसी तरीके से दो और जो फंक्शन है मेरे उनको भी यहाँ पे कॉल किया। अब इस कोड को मैंने रन किया तो यहाँ पे ये तीनों फंक्शन तीनों मैसेज प्रिंट हो रहे हैं, ठीक है। अब प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि ये जो तीनों फंक्शन यहाँ कॉल हो रहे हैं, ठीक है, ये पेज क्लास है, है ना। अब ये पेज क्लास मैसेज क्लास पे डिपेंड हो गई है, है ना। पेज क्लास जो है वो मैसेज क्लास पे डिपेंड हो गई है, ठीक है। ये तो सही बात है कि ये डिपेंड हो गई है, लेकिन यहाँ पे एक दूसरा प्रॉब्लम ये है कि हम लोग यहाँ पे रिपीटेड कोड लिख रहे हैं। आप देखोगे ये मैसेज तीन बार ऑब्जेक्ट मैंने बनाया, फिर ये तीन बार मैंने मैसेज यहाँ पे पास किया, तीन बार मैंने इसका ऑब्जेक्ट बनाया, तो ये कोड जो है मेरा ऑब्जेक्ट वाला, ये कोड मेरा रिपीटेड हुआ, तीन टाइम्स हुआ। और डिपेंडेंसी तो यहाँ पे दिख ही रही है कि अगर पेज क्रिएट हो रहा है या कुछ भी हो रहा है तो हम मैसेज क्लास पे डिपेंडेंट है मैसेज प्रिंट करने के लिए, ठीक है। तो इस प्रॉब्लम का क्या सॉल्यूशन है? तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है dependency injection, ठीक है। बेसिकली dependency injection में हम लोग क्या करते हैं कि एक प्राइवेट ऑब्जेक्ट हम बनाएंगे, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे dependency injection के थ्रू कि यहाँ पे हम लोग एक प्राइवेट ऑब्जेक्ट बना लेंगे, डॉलर मैसेंजर करके एक प्राइवेट ऑब्जेक्ट मैंने यहाँ पे बना लिया, ठीक है, डॉलर मैसेंजर, और ये मैंने प्राइवेट ऑब्जेक्ट यहाँ पे बना लिया, ठीक है। अब इससे क्या होगा कि ये जो मेरी मैसेंजर क्लास होगी, ये मैंने एक यहाँ पे प्राइवेट ऑब्जेक्ट बना लिया, ठीक है। अब मुझे क्या करना पड़ेगा कि एक फंक्शन बनाना पड़ेगा, है ना, फंक्शन बनाना पड़ेगा, और वो फंक्शन क्या होगा, कंस्ट्रक्टर फंक्शन होगा जो कि इस ऑब्जेक्ट को इनिशियलाइज करेगा, ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक फंक्शन बनाता हूँ पब्लिक। अभी ये जो फंक्शन है ये मैजिक मेथड है, मतलब ये कंस्ट्रक्टर फंक्शन होगा। तो मैंने यहाँ पे कंस्ट्रक्टर फंक्शन बना लिया, ठीक है। ये कंस्ट्रक्टर फंक्शन हो गया यहाँ पे मेरा, है ना, ये कंस्ट्रक्टर फंक्शन मैंने यहाँ पे बना लिया, ठीक है। अब क्या होगा कि कंस्ट्रक्टर फंक्शन क्या करेगा कि कंस्ट्रक्टर फंक्शन क्या करेगा कि इस प्राइवेट ऑब्जेक्ट को यहाँ पे इनिशियलाइज करेगा, मतलब ये डिपेंडेंसी को इंजेक्ट करेगा, ठीक है। लेकिन ये तीन बार जो मैंने तीन बार कोड को लिखा है यहाँ पे, थ्री टाइम्स जो कोड को लिखा है मैंने, तो मुझे अब क्या करना होगा कि ये बार बार ऑब्जेक्ट बनाने की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट मेरा यहाँ पे बन गया और मैंने दिस के थ्रू उसको कॉल कर लिया यहाँ पे, ठीक है। तो मेरे को क्या करना होगा कि इस कोड को मुझे यहाँ हटाना होगा और यहाँ पे मैं क्या करूंगा, dollar this, dollar this arrow, और ये जो फंक्शन है मेरा कौन सा, ये वाला फंक्शन है ना, डॉलर दिस एरो मैसेज, और मैसेज को कॉल करना है क्या, ऑब्जेक्ट कॉल करेगा, तो डॉलर दिस मैसेंजर, और मैसेंजर के बाद मुझे कॉल करना है इस फंक्शन को, मैसेज वाले फंक्शन को। तो मैंने इसको यहाँ कॉल किया और इस फंक्शन के अंदर मैंने क्या किया, ये वाला जो मेरा मैसेज था वो प्रिंट कर दिया यहाँ पे, मैंने ये मैसेज को प्रिंट कर दिया यहाँ। तो अब इससे क्या होगा, इसको करने से ये होगा कि ये वाला जो लाइन है वो मुझे नहीं लिखनी होगी, ठीक है। अभी ये सेम चीज मैं यहाँ पे इन दो लाइन को हटा के भी ये लिख दूंगा और यहाँ पे मैं लिख दूंगा अपडेटेड, पेज अपडेटेड, और यहाँ पे इन दो लाइन को हटा के मैं यहाँ लिख दूंगा और यहाँ लिख दूंगा पेज डिलीटेड, ठीक है। लेकिन अब ये तो हो गया कि बार बार हम लोग जो कोड लिख रहे थे वो कोड हमको नहीं लिखना पड़ा। हम लोगों ने एक बार प्राइवेट ऑब्जेक्ट बनाया और उस प्राइवेट ऑब्जेक्ट को हमने, उस प्राइवेट ऑब्जेक्ट के थ्रू हमने तीनों मैसेज, तीनों फंक्शन के लिए उस ऑब्जेक्ट को यूज कर लिया, तो रीयूजेबिलिटी हमारी यहाँ पर हो गई और हमारा जो रिपीटेड कोड हो रहा था वो यहाँ पे नहीं हो रहा। लेकिन अब हमको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, तो थोड़ी देर के लिए मैं इस पूरे कोड को हटाता हूँ, मैं यहाँ पे बनाता हूँ एक ऑब्जेक्ट। तो मैंने डॉलर ओबीजे है ना इज इक्वल टू न्यू, और यहाँ मैंने एक ऑब्जेक्ट बनाया मैसेंजर क्लास का। कौन सी क्लास का, ये वाली क्लास का मैंने एक ऑब्जेक्ट यहाँ पे बना लिया, तो ये मेरा मैसेंजर क्लास का ऑब्जेक्ट बन गया। फिर मैंने डॉलर पेज, मतलब डॉलर पेज जो दूसरी क्लास है उसका ऑब्जेक्ट बनाया और उसमें मैंने न्यू पेज, ये दूसरा ऑब्जेक्ट बनाया, ठीक है। लेकिन अभी क्या हो रहा है कि जो मैसेंजर है, है ना, जो पेज क्लास है वो मैसेंजर क्लास पे डिपेंडेंट है, तो मेरे को क्या करना पड़ेगा कि जो मैसेज क्लास का ऑब्जेक्ट है, मैसेंजर क्लास का ऑब्जेक्ट है, वो यहाँ पे पास करना पड़ेगा।
कंस्ट्रक्टर के अंदर। उसके बाद मैं क्या करूंगा कि ये तीनों फंक्शन को मैं कॉल कर लेता हूं, इन तीनों फंक्शन को मैं कॉल कर लेता हूं, ठीक है। तो ये प्रॉपर तरीके से यही रिजल्ट मेरे को दे रहा है, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, dependency injection हमने इंप्लीमेंट किया। Dependency injection से हमने क्या किया कि मैसेज क्लास पर पेज क्लास को डिपेंड किया, और बार-बार जो कोड हम लिख रहे थे, बार-बार जो ऑब्जेक्ट हम बनाकर डुप्लीकेट कोड कर रहे थे, वो हमारा रिमूव हो गया। तो ये कंसेप्ट है dependency injection का। अभी इस कंसेप्ट के यूज हम करेंगे Drupal में। तो Drupal में क्या है कि जिस तरीके से हमने मैसेज क्लास यहाँ पे बनाई है, ऐसा Drupal ने हमको कुछ डिफॉल्ट सर्विसेज बना के दी, ठीक है। तो मैसेजेस मतलब dependency injection का जो यूज है वो हम लोग उन सर्विस को एक्सेस करने के लिए करेंगे, है ना। जैसे एग्जांपल के लिए ईमेल वैलिडेशन, तो ईमेल वैलिडेशन का जो क्लास है वो बना के दिया है Drupal ने, सर्विस बना के दी। अब उस सर्विस को हमको यूज करना है हमारे कोड में, तो उसके लिए हमको डिपेंडेंसी इंजेक्ट, इंजेक्ट करवानी पड़ेगी, जब जाके वो हम लोग उस सर्विस को यूज कर पाएंगे। तो यहाँ पे ये तो ओवरव्यू था dependency injection का, लेकिन अब इसको हम आगे Drupal में इंप्लीमेंट करेंगे।